फिल्मेकर करन जोहर का पॉपलर चाट शो कॉफे वित करन का सीजन सेवन फैंस के बीच धम्माल मचा रहा है। ये तो हम सभी जानते हैं के इस शो के जरिये फिल्म स्टार्ज एक छट के नीचे आते हैं जिनसे करन जोहर करते हैं धेर सारी गौसिप। फिर वो फिल्म को लेकर हो या फिर उनकी पॉसनल लाइफ के सीक्रेट्स खोला हो। वेल अब सात्वा सीजन शुरू है जहां बॉल्वूट के कई बड़े-बड़े सितारे अपने पॉसनल लाइफ के राज खोल रहे हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि बॉल्वूट के कुछ ऐसे भी स्टार्स है जो आप तक के इस सीजन में नजर नहीं आये हैं। या यू कहे कि उन्हें इन्वाइट ही किया नहीं गया है। पॉजबाजपाई साथ में से किसी भी सीजन में नजर नहीं आये हैं। रेखा बस नाम ही काफी है। बॉल्वूट की हसीना रेखा आज करोडों लोगों के दिलों पर राज करती है। एक्ट्रिस के एक जोलक पाने के लिए लोग तरसते भी हैं। जबकि फैन्स रेखा को और भी ज्यादा करिफ से जानना चाहते हैं। इसके बावजूद भी अब तक रेखा कॉफे विद करन का हिस्सा नहीं बनी है। लेकिन अब तक कॉफे विद करन के किसी भी सीजन में बॉलिवूड आक्टर नवाजूद दिन सिद्धिकी को नहीं देखा गया है। कहते हैं कि एक जमाना गोविंदा का है। बॉलिवूड सूप स्टार गोविंदा अपने दौर के कितने बड़े सेलिब्रेटी रह चुके हैं ये हर कोई जानता है। लेकिन इसके बावजूद आज तक 80 और 90 के दशक का ये स्टार करन जोहर के शो में दिखाई नहीं दिया। यही वज़ो है कि कई बार करन पर नेपोटिजम पर बड़ावा देने के आरोब भी लगते आ रहे हैं। अपनी कातिलाना अदाओं और आक्टिंग से हुमा कुरेशी ओडियन्स को इंप्रेस करती हैं। हुमा की गिंती उन स्टार्ज में होती है जो हॉलिवुड में भी ज्यव्यू कर चुकी है। इसके बावजूद भी कॉफिविद करन के काउच पर बैट कर गॉसिप करने के लिए हुमा को इन्वाइट नहीं किया गया है। हाला कि फैन्स भी उन्हें इस शो में देखना चाहते हैं। में कई ऐसे स्टार्ज भी हैं जिनने करन जोहर के शो कॉफिविद करन में इन्वाइट नहीं किया गया है। ऐसा क्यों और इसके पीछे क्या रीजन है ये तो हम भी नहीं जानते। पहले स्पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या रहा हैं। कॉमेंट्स कीजिए और बॉलेवड नाफ को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। कॉमेंट्स